हमारे न्यू चैप्टर का नाम क्या है, सामने लिखा हुआ है आपके। Clear sir, okay done, करें स्टार्ट। सात बज के नौ मिनट हो गए हैं। सर चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम that is value of firm. ठीक है, ये चैप्टर मैं हर बार जो करवाता हूँ ना, थोड़ा उससे मैं सोच रहा हूँ इस पर डिफरेंट करवाऊं। बहुत आसान चैप्टर है और हम इस चैप्टर में क्वेश्चंस के ऊपर ज़्यादा फोकस करेंगे, ना कि थ्योरी के ऊपर फोकस करेंगे इस चैप्टर में। ठीक है, तो देखते हैं सर, चैप्टर का नाम वैल्यू ऑफ फर्म, तो स्टार्ट करते हैं, क्योंकि जैसे यूजुअली मैं अपने हिसाब से सारी चीज़ें लिखता हूं और करता हूं तो वही करते हैं। हमारा चैप्टर का नाम है वैल्यू ऑफ फर्म। यहाँ पे ना फर्म से कई लोग पार्टनरशिप फर्म समझ लेते हैं। फर्म से मतलब है कंपनी, किसी कंपनी की वैल्यू निकालो। और किसी भी कंपनी का अगर मैं वैल्यू निकालने की बात करूं तो एक ही फंडा है, सिंपल सा फंडा है किसी कंपनी की वैल्यू निकालने को, आप समझेंगे अगर तो। सर क्या फंडा है? कंपनी के अंदर देखा जाए तो तीन चीजें को अगर ऐड कर दें तो उसे कंपनी की वैल्यू मान लेते हैं। जैसे सर कंपनी के इक्विटी शेयर कैपिटल और क्या सर कंपनी का प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और सर कंपनी के सारे नॉन लॉन्ग टर्म बोरोइंग, या मैं कह दूं यहाँ पे डिबेंचर कह देता हूं। तो बहुत बेसिक और सिंपल वर्ड में अगर देखें ना, तो किसी भी ऑर्गेनाइज, किसी भी कंपनी का वैल्यू निकालने के लिए आपको ये चीजें पता चल जाए तो आप पता है इसको क्या कहेंगे सर, इसको कहेंगे हम वैल्यू ऑफ फर्म। जैसे एक एग्जांपल से भी देख लो आप, मैंने कहा मेरे पास इक्विटी शेयर कैपिटल मान लेते हैं पांच हजार का है, मेरे पास प्रेफरेंस शेयर कैपिटल मान लेते हैं तीन हजार का है, और मेरे पास मान लेते हैं डिबेंचर जो है वो है सपोज करो एक हजार का। तो अगर मैं आपसे पूछूं बताओ इस फर्म का वैल्यू क्या है, तो बड़ी सीधी सी बात है, इन सभी को ऐड कर दोगे और फर्म का वैल्यू कितने हो गए, पांच और तीन आठ और एक नौ हजार। ये क्या है हमारा वैल्यू ऑफ फर्म। बहुत सिंपल सी चीज है। लेकिन अब हमें समझना होगा सर ये वैल्यू, क्योंकि इक्विटी की दो वैल्यू होती है, एक, अ, जो होता है फेस वैल्यू और एक कौन सा होता है मार्केट वैल्यू। तो यहाँ पे कौन सा वैल्यू कंसीडर किया जाएगा? तो यहाँ पे जब वैल्यू ऑफ फर्म निकालेंगे तो मार्केट वैल्यू हमेशा कंसीडर किया जाता है, क्योंकि हम फर्म की वैल्यू आज निकाल रहे हैं कि हमारे फर्म की वैल्यू कितनी है, तो आज की वैल्यू को कंसीडर किया जाएगा। <clears throat> तो यानी सर हमें इस चैप्टर में अगर वैल्यू ऑफ फर्म पढ़ना हो तो हमें इन तीनों चीजों के बारे में एक-एक चीज की इंपॉर्टेंट और एक-एक चीज की अच्छे से जानकारी होनी चाहिए। इसको शॉर्ट फॉर्म में मैं वैल्यू ऑफ फर्म को जो है ना शॉर्ट फॉर्म में पता है मैं क्या बोलूंगा, वी, वी से डिनोट किया जाता है। वैल्यू ऑफ फर्म को शॉर्ट फॉर्म में किससे डिनोट किया जाएगा सर? वी से डिनोट किया जाएगा। V stand for value of firm. और इक्विटी को शॉर्ट फॉर्म में मैं ई से डिनोट कर सकता हूं, ई स्टैंड फॉर इक्विटी। और प्रेफरेंस शेयर को मैं पी से डिनोट कर सकता हूं और डिबेंचर को मैं डी से डिनोट कर सकता हूं। यानी E plus P plus D is equal to V, यानी वैल्यू ऑफ फर्म। आगे छोटे-छोटे से वर्ड्स आएंगे उसको हम समझते जाएंगे। सर इस चैप्टर में क्या हमें वैल्यू ऑफ फर्म ही सिखाया जाएगा? नहीं, वैल्यू ऑफ फर्म के साथ-साथ हो सकता है, सपोज करो मैं आपके सामने एक एग्जांपल लेता हूं, आप मेरे एग्जाम्पल का जवाब दीजिएगा, ठीक है। एक नया न्यू एग्जाम्पल मैंने बता दिया, वी मेरा पंद्रह हजार है और इक्विटी मेरा छह हजार है और प्रेफरेंस मेरा, और प्रेफरेंस शेयर हर बार नहीं होगा, मान लो प्रेफरेंस शेयर हर बार थोड़ी ना होगा, आपने इतने क्वेश्चन किए प्रेफरेंस शेयर अक्सर नहीं होता है। इक्विटी तो बिना इक्विटी के तो भाई बिजनेस चल ही नहीं सकता, लेकिन प्रेफरेंस मैंडेटरी नहीं है। और मान लेते हैं आपसे मैंने पूछ लिया डिबेंचर बता दो क्या है, क्वेश्चन मार्क। तो मैं यहाँ पे आपसे वैल्यू ऑफ फर्म थोड़ी ना पूछ रहा हूं, मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं यहाँ पे, आप डिबेंचर बताइए। तो कितना डिबेंचर होगा? सिंपल सी बात है, वी का फॉर्मूला क्या हो गया हमारा, ई इक्विटी प्लस में डिबेंचर, यहाँ फिलहाल, यानी वी का फॉर्मूला क्या हो गया सर, इक्विटी प्लस में डिबेंचर। अगर इक्विटी प्लस डिबेंचर है तो वी आपको पता है सर, वी कितना है हमारा पंद्रह हजार। बहुत बच्चों ने जवाब दे भी दिया ओरली में ही, और मैं इसको थोड़ा जिन बच्चों को नहीं समझ में आया उनके लिए कर देता हूं। इक्विटी कितने थे हमारे छह हजार, तो प्लस अगर डी देखें तो सभी बच्चों ने जवाब दे दिया कि सर डी यहाँ पे नौ हजार आएगा। यानी इस एग्जाम्पल से पता चला कि वैल्यू ऑफ फर्म में आपसे वैल्यू ऑफ फर्म नहीं पूछ सकता, वैल्यू ऑफ क्या पूछा जा सकता है, डिबेंचर। वैल्यू ऑफ क्या पूछा जा सकता है, इक्विटी पूछा जा सकता है और वैल्यू ऑफ फर्म तो पूछा ही जा सकता है। यहाँ पे मुद्दे की बात है, हमारे जो जितने भी है इसको ई से डिनोट करेंगे इसके। अब हमें किसी का भी वैल्यू निकालने का ना, इसका हमें कॉस्ट भी जानना पड़ेगा, इसका हमें कॉस्ट भी जानना पड़ेगा। किस किस का कॉस्ट जानना पड़ेगा आप मुझे बताइए। चलिए, इक्विटी के कॉस्ट को किससे डिनोट करते थे? अभी आपने कुछ चैप्टर पढ़ा है, जिन बच्चों की फर्स्ट क्लास है उनके लिए मैं बताऊंगा ही बताऊंगा। इक्विटी के कॉस्ट, कॉस्ट का मतलब जैसे होता है ना ब्याज का रेट, ऐसे हर किसी का रेट निकलता है। तो इक्विटी के कॉस्ट को ना हम के ई से डिनोट करते हैं, के और स्मॉल ई, बड़ी कैपिटल ई नहीं लिखना आपको, स्मॉल ई लिखना है। ऐसे डिबेंचर के कॉस्ट को पता है किससे डिनोट करते हैं हम? के डी। यानी इस क्वेश्चन में देखा जाए तो कहीं ना कहीं आपसे के ई और के डी पे भी डिस्कशन किया जा सकता है। अगर मैं आपको, सिंपल सी बात है, मैं एक क्वेश्चन देता हूं, मान लो आपको मैंने दिया सर के डी, के डी दिया मैंने दस परसेंट, ठीक है, यानी डिबेंचर, और मैं अगर आपको डिबेंचर बताऊं कि हजार रुपए है, तो कौन बच्चा मुझे है जो कि इंटरेस्ट बता देगा? कौन बच्चा है जो कि मुझे इंटरेस्ट बता देगा? यहाँ पे डिबेंचर कितना है हमारा? हजार रुपए है, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? केडी का मतलब तो यही है ultimately rate of interest, tax ignore कर देते हैं अभी फिलहाल, तो कितना होगा इंटरेस्ट हमारा? सौ रुपए। यानी आपने बोला सर अगर आप ये चीज दोगे ये दोगे तो हम इजीली बता देंगे सौ रुपए। अगर सर आप इजीली सौ रुपए बता पा रहे हो तो मेरा दूसरा क्वेश्चन है, अगर सपोज करो, सपोज करो मैं ये चीजें छुपा दूं आपसे, ठीक है, ये चीजें छुपा दूं और मैं पूछ लूं आपसे आप डिबेंचर बता दो, मैं आपसे पूछ लूं कि आप मुझे डिबेंचर बता दो, तो कैसे बताओगे डिबेंचर आप? डिबेंचर बताने का तरीका सिंपल है, सौ इंटू में क्या करोगे आप, सौ डिवाइडेड बाय दस, यानी आप निकाल के बता सकते हो हजार, यानी जो कि आपका परसेंटेज होता है उसको रिवर्स कर देते हैं हम जाने के लिए, हमने पहले कुछ चीजें देखा है। तो इस चैप्टर में वैल्यू ऑफ फर्म में वैल्यू ऑफ फर्म निकालने के बहुत सारे तरीके हैं, हर किसी ने अपने अपने थ्योरम दिए हुए हैं। जैसे किसी चीज का आप देखोगे कई बार साइंस मैं बीच में थोड़ा सा लेता हूं कि साइंस में हर एक चीज को प्रूफ करने के अलग-अलग साइंटिस्ट ने, अलग-अलग वैज्ञानिक ने उसको प्रमाण करने के अपने-अपने अलग लॉज बोले हुए हैं। सेम अकाउंट्स के अंदर भी और एफएम के अंदर भी जो पूरे थ्योरी को जो फर्स्ट टाइम निकाला, तो यहाँ पे जो है बेसिकली चार लोगों का इन्वॉल्वमेंट हुआ। हमें बेसिक है तो और भी, लेकिन हमें चार लोगों के बारे में पढ़ना है। एक पढ़ना है हमें एम एम अप्रोच, यानी मोदी मिलर ज्ञानी, इनका नाम था एम एम अप्रोच। इन्होंने बोला भैया वैल्यू ऑफ फर्म ऐसे निकलेगा। एक था नेट इनकम अप्रोच, तो नेट इनकम अप्रोच एक मेथड था, जिसने भी नेट इनकम अप्रोच निकाला उन्होंने बोला कि ऐसे निकलेगा वैल्यू ऑफ फर्म। एक है ट्रेडिशनल अप्रोच, तो जिन्होंने ट्रेडिशनल अप्रोच करा उन्होंने कहा वैल्यू ऑफ फर्म ऐसे निकाला जाएगा। एक था नेट ऑपरेटिंग इनकम अप्रोच, तो जिसने ऐसे बोला तो वो, तो पहले हम देख लेते हैं इस चैप्टर में तीन चार तरीके के अप्रोचेज हैं।
और ये अप्रोच ना सिर्फ अभी आपको सुनना है, इसको एप्लीकेबल बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि इसको एप्लीकेबल करने पे मैंने देखा है ज्यादातर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। मैं नाम बता देता हूं क्योंकि सवाल के बीच में ना नाम आएगा कई बार, तो सिर्फ और सिर्फ मैं नेम यहाँ पे लिख देता हूं, ठीक है। चार है बेसिकली, इस चार का सिर्फ नेम लिखूंगा, कैसे क्या काम है उसकी बात नहीं करूंगा मैं। एक है सबसे पहले नेट इनकम अप्रोच, इस पे हम बाद में जब सवाल सीख लेंगे ना, प्रैक्टिकल क्वेश्चन कर लेंगे, तो फिर इन सारे अप्रोचेस के जो कि इनके अजम्पशंस हैं, जो इनके थ्योरी हैं, उनको समझने में हमें आसानी रहेगी। तो इसलिए हम क्या करने जा रहे हैं, नेट इनकम अप्रोच, इसको शॉर्ट फॉर्म में भी बोल देते हैं, एनआई अप्रोच बोल देते हैं, एनआई, ठीक है ना। मैं शॉर्ट फॉर्म जो, अ, क्वेश्चन के बीच बीच में आएगा और एग्जाम में भी ऐसा पूछा जाएगा तो वो मैं लिखता जाता हूं, बस नाम आपने देखना है कि भाई ऐसा नाम कुछ है, इसका क्या काम है हम बाद में देखेंगे। इसके बाद क्या है हमारा नेट ऑपरेटिंग इनकम अप्रोच। सर इसको शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलोगे, एनओआई, ठीक है। दूसरा net operating income approach, NOI. तीसरा क्या है, तीसरा आपका है ट्रेडिशनल अप्रोच। मैं जानता हूं जब मैं ये लिख रहा हूं ट्रेडिशनल अप्रोच को कोई शॉर्ट फॉर्म में नहीं बुलाते, सिर्फ ट्रेडिशनल अप्रोच बोलते हैं। इसका क्या है, इसमें क्या करना है, आप लोगों के मन में ये बात जरूर आ रहा होगा, सर ये तो बता दो ये है क्या, करना कैसे है, नहीं है। तो मैं अभी के लिए बोलूंगा मैं इसके बेसिस पे सवाल नहीं कराऊंगा, मैं तो कॉन्सेप्ट बताऊंगा, सवाल होगा, सवाल होने के बाद एंड में सबसे लास्ट में मैं इन तीनों को कंपेयर करके दिखाऊंगा, या बीच में जब लगेगा मुझे कि आपको चीजें समझ में आने लगी है तो बीच में हम डिस्कस कर लेंगे। एक है एम एम अप्रोच, एक है M M approach, that is M M approach क्या होता है sir, Mody Miller approach, Mody Miller approach के नाम से है, ठीक है ना। तो यहाँ पे चार तरीके के अप्रोचेस हैं जो कि इस सवाल के बीच में आएंगे, लेकिन क्वेश्चंस को करते टाइम पे ये जो तीन पॉइंट्स हैं ना, आपको क्वेश्चंस को करते टाइम पे बिल्कुल भी नहीं पता लगेगा कि कौन से अप्रोच से क्या करना है। आपसे जो पूछा जाएगा वो वैलिड फाइंड कर लोगे। हाँ, एमएम अप्रोच सबसे आ, मतलब कि ज्यादा वैलिड माना जाता है, तो ये बिल्कुल अलग ही दे रखा है, तो इसको अलग करेंगे। तो अभी जो हम कुछ कॉन्सेप्ट करने वाले हैं उससे ये तीनों अप्रोच एक बार में निपट जाएंगे आपके, ठीक है ना। तो सर इसको करने के लिए कुछ बेसिक टर्म्स का पता होना जरूरी है। इसके अंदर बेसिक टर्म्स, सर बेसिक टर्म्स क्या क्या हो सकता है देखिए आप, जैसे कि वी, जैसे वी, वी क्या होगा, वैल्यू ऑफ फर्म। इसके बाद ई, ई क्या होगा, इक्विटी। जैसे कि डी, डी क्या होगा, डिबेंचर। जैसे कि पी, पी क्या होगा, प्रेफरेंस शेयर। हालाँकि पी बहुत रेयर ही होगा। इसके बाद वर्ड होगा एक के ई, के ई क्या होगा, कॉस्ट ऑफ इक्विटी। सर इसके बाद वर्ड क्या होगा आपका, के डी, के डी क्या होगा, कॉस्ट ऑफ डिबेंचर। जिन बच्चों की आज फर्स्ट क्लास है ना, मैं सारी चीजें लिख रहा हूं, पिछले क्लास से इतना ज्यादा नहीं होगा, समझने की कोशिश करिएगा। जिन बच्चों ने पहले अगर ले रखी है क्लासेस स्टार्टिंग से, लीवरेज, वैल्यू ऑफ फर्म, तो काफी बच्चों का ना यही डाउट आ रहा है सर पहले कौन सा करना है, तो मैं क्लास के एंड में आज ये भी बताऊंगा कि पहले जो नए बच्चे एनरोल हैं उनको कौन-कौन से चैप्टर्स करने चाहिए ताकि वो लिंकेज एक बना रहे कि हमारा दिक्कत ना हो उसके अंदर, है ना। इसके बाद केडी के बाद आ जाएगा हमारा K P, cost of preference share, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा K O, that is cost of capital. और सर के ओ को ही हम क्या कहते हैं sir, W A C C, weighted average cost of capital भी कहते हैं, ठीक है। इसको weighted average cost of capital भी कहा जाता है, के ओ। ये तो कुछ एब्रीविएशन है जो कि वैलिड है, आप एग्जाम में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हो और क्वेश्चंस के बीच-बीच में भी इस्तेमाल होगा। आप इसमें से आप चाहे तो पूरा वर्ड लिख लीजिए या फिर इसके शॉर्ट फॉर्म लिख लीजिए। अब कुछ एक फॉर्मूला ये यूज होंगे, उस फॉर्मूले के ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। ये तो थे बेसिक टर्म्स जो कि यूज होंगे। अब बात करते हैं कुछ फॉर्मूला। बेसिकली फॉर्मूला कुछ नहीं है, बेसिकली इसमें है क्या आपने कर रखा है उसी को रिपीट कर रहा हूं। सर केई कैसे निकाला जाएगा? केई निकाला जाएगा अर्निंग, अरे।
केई। देखिए केई निकालने के बहुत तरीके होते हैं, दो तरीके होते हैं केई निकालने के, मैं दोनों लिखूंगा, लेकिन फिलहाल यहां पे और कुछ तरीका होगा केई निकालने का। क्या होगा सर? अर्निंग फॉर इक्विटी, इसको दूसरे वर्ड में बोल सकता हूं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, अगर प्रेफरेंस शेयर नहीं है तो, या earning after tax divided by equity. और सर ई का मतलब पता है यहाँ पे क्या है? मार्केट वैल्यू। वो हमेशा पता चल जाएगा आपको जनरली। अगर मैं वी दे दूंगा आपको पूरे फर्म का वी के भैया दस लाख रुपए पूरे फर्म का वी है, वी मैंने दे दिया दस लाख और ये मार्केट वैल्यू है, और मैंने डी बता दिया आपको तीन लाख है, तो आपसे अगर मैं बोलूं कि इक्विटी मार्केट वैल्यू निकाल के बता दो तो बहुत फट से बता दोगे निकाल के, दैट इज आपका सात लाख रुपए मार्केट वैल्यू आ जाएगा, ठीक है ना। तो एक तो इस तरीके से निकाला जा सकता है। हालांकि इसका एक और फॉर्मूला होता है, जैसे कि K E is equal to D one divided by P zero plus में जी। ये फॉर्मूला इस चैप्टर में इस्तेमाल नहीं होगा, इस चैप्टर में आपका बार-बार यही इस्तेमाल होगा। इस फॉर्मूले को मैं थोड़ा और डिजाइन से भी लिख सकता हूं। कैसे लिखोगे सर इस फॉर्मूले को? देखो पैट कैसे बनता है, ईबीआईटी, उसमें से माइनस क्या करते हो, इंटरेस्ट, और फिर इसमें क्या कर देते हो लास्ट में वन माइनस में टी, और डिवाइडेड बाय मैं इसको अगर कर दूं इक्विटी। यहां पे नंबर ऑफ इक्विटी नहीं है, वैल्यू है ये। ये क्या है सर? वैल्यू। कुछ बच्चे इक्विटी का मतलब नंबर मत समझ लेना, जहां पे नंबर आएगा। एक ये भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो मेरे से पूछेगा सर इस फॉर्मूले और इस फॉर्मूले में क्या फर्क है? मैं कोई फर्क नहीं है, वहां पे डायरेक्ट सब कुछ माइनस वाइनस करके मैंने प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ले लिया। यहाँ पे ये जो सारी चीजें हैं इसको सॉल्व करोगे तो आएगा ही हमारा क्या, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स डिवाइडेड। दोनों फॉर्मूला हमारा सेम है। चलिए सर एक फॉर्मूला हमने देख लिया, दूसरा फॉर्मूला देख लेते हैं। अगर दूसरे फॉर्मूले की हम बात करें तो के ओ, के ओ कैसे निकाला जाएगा sir? E B I T divided by V यानी वैल्यू ऑफ फर्म।
Value of firm. अब देखो जहाँ मैंने के लिखा है ना, तो हर कुछ ये परसेंटेज में एक बात ध्यान रखिएगा, जितने भी मैं के ई, के डी, के पी, के ओ बता रहा हूँ, ये सारी की सारी चीजें परसेंटेज में है, तो लास्ट में हंड्रेड लग जाता है। आपको एफएम के अंदर Financial Management में हंड्रेड दिखाने की जरूरत नहीं होती, दिखा भी दो तो फर्क नहीं पड़ता और नहीं भी दिखाओगे तो कोई नंबर नहीं कटेगा, ठीक है ना। इक्विटी वैल्यू है, नंबर नहीं है, इसका क्या मतलब है, एक स्टूडेंट पूछ रहा है। जैसे कि मान लो मैंने बोला कि भैया मेरे पास दो हज़ार शेयर है और एक शेयर की वैल्यू पंद्रह रुपए है, तो कितने हो गए सर, तीस हजार। तो इक्विटी का मतलब यहाँ पे इक्विटी के जगह पे तीस हजार लिखे जाएँगे, ना कि दो हजार लिखे जाएँगे। इसका मतलब मैं ये बताना चाह रहा था, ठीक है। और सर अब ये फॉर्मूले से ना आप बहुत सारे फॉर्मूले बना सकते हो। मान लो आपको ईबीआईटी पता है और केओ पता है तो वैल्यू ऑफ फर्म भी निकाल सकते हो आप, है ना। मान लो आपको वैल्यू ऑफ फर्म पता है और केओ पता है तो ईबीआईटी निकाल सकते हो। तो मैं वो सारे फॉर्मूला ना बार बार बना के नहीं दिखा रहा, दूसरे वैसे तो दस और फॉर्मूले क्रिएट हो जाएँगे यहाँ पे, समझ रहे हो ना, दस और फॉर्मूले। आप इसी को इधर उधर करके, या फिर केई आपको इक्विटी पता है, केई पता है तो पैट निकल सकता है, आपको पैट पता है, केई पता है तो वैल्यू ऑफ इक्विटी निकल सकता है। तो इसको आगे पीछे करके तीन तीन, देखो एक दो तीन है ना पॉइंट, तो यहाँ तीन फॉर्मूले बन सकते हैं यहाँ पे, और, और एक दो तीन पॉइंट है तो यहाँ और कितने फॉर्मूले बन सकते हैं, तीन, आगे पीछे करके। तो वो मैं नहीं लिख रहा, वो फॉर्मूले आपके बन जाएँगे खुद ब खुद जब क्वेश्चन करेंगे तो इक्वेशन बना लेंगे। एक है हमारा वी, तीसरा फॉर्मूला है वी। वी क्या है हमारा, ई प्लस में पी प्लस में, पी तो होता नहीं जनरली, डी, इन तीनों को जोड़ दे तो क्या आ जाएगा हमारा, वी आ जाएगा। तो ये बेसिकली तीन फॉर्मूले हर बार यूज होना है, ठीक है। ये तीन फॉर्मूले हर बार यूज होने हैं, ठीक है। इंटू हंड्रेड है ऑलरेडी, अभी हम कुछ क्वेश्चंस भी देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है ना। इंटू हंड्रेड ऑलवेज होगा। पहले यहाँ तक देखो, ये फॉर्मूला समझ में आया? जो बच्चे स्टार्टिंग से पढ़ रहे होंगे उनको तो लगेगा ये यूज टू है, ये तो पहले ही देखा हमने सारी चीजें। जिन बच्चों की फर्स्ट क्लास है उनके लिए सारी चीजें नई है, वो नई चीजें देख लो आप। इक्यू ई का मतलब इक्विटी एब्रीविएशन लिखा, पहले ये देखो, ये सारी बातें समझ में आए तो फिर हम आगे चलते हैं, इनकम स्टेटमेंट बनाने जाते हैं और कुछ हम प्लान को देखेंगे कि किस तरीके से प्लान होगा। कुछ एक और एब्रीविएशन भी हो सकता है, वो मैं एब्रीविएशन वो भी लिख ही देता हूँ। और क्या-क्या हो सकता है, जितने मुझे अभी याद आए करते हुए वो मैंने लिख दिया।
एक टी होता है, टी तो हर किसी बच्चे को पता है ना, टी स्टैंड फॉर क्या होता है, टैक्स, तो वो मैंने लिखा नहीं है। टी स्टैंड फॉर क्या होता है, टैक्स, और आई स्टैंड फॉर इंटरेस्ट, वो चीजें मैंने लिखा नहीं यहाँ पे, बुक में लिखा हुआ है आपके, तो ये चीजें मुझे लगा पता है। आई का मतलब है यहाँ पे इंटरेस्ट और टी का मतलब होगा टैक्स, ठीक है, आई का मतलब होगा, और डी का मतलब है, जैसे मैंने डी शब्द इस्तेमाल किया है तो डी का मतलब होगा डिविडेंड। बाकी ये वाला फॉर्मूला तो यूज ही नहीं होता जनरली, ये फॉर्मूला बहुत रेयर ही रहता है कि यूज हो, ये आगे यूज होगा, अभी नहीं, बाद में यूज होगा, ठीक है। लीवरेज में ईबीटी से टी लेस करते हैं तो पैट आता है, बिल्कुल सही बात है। ईबीटी से टी लेस करते हैं तो ये देखो, ये वाला अगर इसमें से ये माइनस करोगे तो ईबीटी है, उसमें से टैक्स में माइनस करोगे तो पैट आएगा, तो पैट ही लिखा है मैंने, बिल्कुल सही बात है। नहीं, ईबीटी में से ईएटी टैक्स माइनस करते हैं ना अगर ईबीटी में से, तो ईएटी आता है, बिल्कुल सही बोल रहे हो, वही चीजें लिखी है यहाँ पे। आगे बढ़े, कुछ एब्रीविएशन मैंने नहीं लिखा है यहाँ, आप बोलोगे तो मैं लिख दूँगा, चलो लिख देते हैं, क्योंकि जो बच्चे बिल्कुल स्टार्टिंग से देख रहे हैं वो बोलेंगे सर कुछ चीजें तो हमें पता ही नहीं है। एक मिनट, ये क्या हो? लिख देते हैं, कोई चीज, कुछ चीजें पॉइंट रह गई है ना, मैं बाद का ना फिर बच्चे डाउट हो जाता है उनका। टी का मतलब है यहाँ पे टैक्स, पी जीरो का मतलब है करंट प्राइस, ठीक है। और बताओ पी वन का मतलब क्या होगा? पी वन का मतलब जो मार्केट प्राइस है, एक्सपेक्टेड होता है जो कि ये प्राइस हो जाएगा, ठीक है। और डी का मतलब क्या है सर? डी जीरो का मतलब डिविडेंड, जो कि पेड हो चुका है। डी वन का मतलब क्या है सर, जो डिविडेंड विल पे करेंगे। ये सभी ना जैसे जैसे यूज होगा ना, यूज करना हम सीख जाएंगे। अब इनकम स्टेटमेंट पे आ जाते हैं और भी चीजें समझ लेते हैं। आपको ना हर बार जैसे मान लो आपको बता दिया जाएगा कि फंड जो है मुझे पांच लाख रुपए का इंतजाम करना है, या फिर मैंने बता दिया मेरा पांच लाख रुपए का सारा हिसाब किताब बनाना है, इसमें से थर्टी परसेंट डेट रहेगा। तो आपको पता होना चाहिए कि इक्विटी कितना होगा। थर्टी परसेंट का मतलब है डेढ़ लाख रुपए क्या होगा, सॉरी पांच या पंद्रह, हाँ डेढ़ लाख डेट होगा, तो बाकी का साढ़े तीन लाख क्या हो जाएगा हमारा, इक्विटी होगा। ऐसे ध्यान रखना है आपको। एक सर्टेन फंड बताया जाएगा, उस फंड के हिसाब से आपको एक पोर्शन बता देगा कि इतना डेट है या इतना इक्विटी है, दूसरे पोर्शन को आपको पता कर लेना है खुद ही कि ये चीजें कितना वैल्यू बचेगा। और ये जो फंड बताया मैंने that is, ये आपको पता है क्या दिया जा रहा है, एक तरीके से वी दिया जा रहा है। चलिए हम ना एक, एक आध क्वेश्चन देख लेते हैं करके, तो अच्छे से समझ में भी आ जाएगा। इनकम, पहले इनकम स्टेटमेंट देख लेते हैं कैसे कैसे होगा, क्वेश्चन ही देखते हैं डायरेक्ट, क्योंकि फिर इनकम स्टेटमेंट बनाएंगे तो थोड़ा सा रहेगा। ये देखिए दो हज़ार बारह में पूछा गया है। हम, मैंने पहले आपसे क्या बोला, एक बार दोबारा रिवाइज करवा देता हूं मैं, हम कहाँ तक थे। Sir value of firm, value of firm, value मतलब फर्म की कीमत, फर्म की कीमत का मतलब जहां पे इक्विटी, डिबेंचर और प्रेफरेंस शेयर तीनों के मार्केट वैल्यू को ऐड कर दोगे वो क्या होता है, वैल्यू ऑफ फर्म होता है। इसमें कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे। इसके बाद सर हमारे ये चार अप्रोचेस हैं, लेकिन क्वेश्चंस के बीच में पूछा जाएगा चार अप्रोचेस, तो सर इसको इस अप्रोच से कैसे करना है इसके ऊपर बिल्कुल ध्यान नहीं देना। आपको सवाल दिया होगा, आप पूरा आंसर निकालिएगा, लास्ट में बस थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से कंपैरिजन किया जाएगा, ना कि अप्रोचेस के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन होगा। कुछ एब्रीविएशन यूज होने, कुछ शॉर्टकट यूज होने जो कि मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं सर। सर आई जो ई बी आई टी है माइनस इंटरेस्ट आंसर के लिए है, one minus T means E B T tax. अभी देख लेते हैं सौरभ, शुभम, जो भी रहेगा। Sir one plus C B D T, C B D T ना, अब सीबीटी हट गया है, कॉर्पोरेट सीबीटी नहीं है जैद, अब ना कॉर्पोरेट सीडीटी होता था, कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स, वो हट चुका है, सिलेबस का पार्ट ही नहीं है वो अब। ठीक है, धीरे धीरे चलिए आगे देखते जाएंगे। आइए एक आपके सामने क्वेश्चन है, पहले हम एक बार क्वेश्चंस को थोड़ा समय दें समझने के लिए, जैसे ही क्वेश्चन समझ में आएगा आपको पता चल जाएगा यूजुअली करना क्या है। कहता है हमारे पास दो ऑर्गेनाइजेशन है, एक एस लिमिटेड और एक टी लिमिटेड। तो मैं आपके सामने ना साथ के साथ फॉर्मेट भी कर लेता हूं। दो ऑर्गेनाइजेशन है तो दोनों के लिए एक ही बार काम करेंगे हम।
ज्यादा से ज्यादा एफएम का पार्ट ना इसी फॉर्मेट में जाता है हमेशा, ज्यादा से ज्यादा इसी फॉर्मेट में जाता है, जितने पार्ट हैं उसको डिराइव कर लीजिए। कहता है दो ऑर्गेनाइजेशन है, एक है हमारा एस लिमिटेड, यहाँ पे एस लिमिटेड लिख लेते हैं, और एक है हमारा टी लिमिटेड, यहाँ टी लिमिटेड लिख लेते हैं। एस लिमिटेड वाले का कर लेंगे, टी लिमिटेड वाले कर लेंगे। The same risk class, same risk class का मतलब, रिस्क का मतलब क्या होता है कि जैसे आप पैसे कहीं इन्वेस्ट करते हो तो कितने चांसेस है कि आपके पैसे वहाँ फंस सकते हैं या डूब सकते हैं, तो रिस्की कितना है। जैसे आपने किसी को पैसे दिए हैं तो कितने परसेंट रिस्क है वहाँ पे, तो सेम रिस्क क्लास कंपनी है, मतलब दोनों में एक ही तरीके से है। अगर आपको बोला जाए एस में इन्वेस्ट करोगे या टी में, तो बोलोगे भैया दोनों जगह सेम रिस्क है, तो कहीं भी हम कर सकते हैं। And identical all respect except the company S use डेप्ट, सभी चीजों में आइडेंटिकल का मतलब है एक समान है, लेकिन फर्क यह है कि एस जो है ना वो डेप्ट, एक्स, एस के पास कर्जा है और बाकी जो टी के पास होगा वो कर्जा नहीं होगा। यानी आप समझ सकते हो कई बार जरूरी थोड़ी है कि हर किसी कंपनी के अंदर डिबेंचर हो ही, नहीं हो सकता। किसी कंपनी में डिबेंचर इक्विटी प्रेफरेंस तीनों है, किसी कंपनी में सिर्फ इक्विटी है, किसी कंपनी में इक्विटी और डिबेंचर है, तीनों चीजें पॉसिबल है, है ना। तो वही कह रहा है कि एस के अंदर डेप्ट है, while the company T does not डेप्ट, कहता है टी के अंदर नो डेप्ट है, इसके अंदर कोई भी डेप्ट नहीं है और इसके अंदर एस में डेप्ट है। यानी क्या कहना चाह रहा है, टी के अंदर कर्जा है ही नहीं और एस के अंदर कर्जा है, और कर्जे का मतलब क्या, डिबेंचर, ठीक है। द लीवर्ड फर्म हैज, अब देखो लीवर्ड जिसके अंदर डेप्ट होगा ना, जिस कंपनी में डेप्ट होगा ना उसको हम लीवर्ड कहते हैं, उसको क्या कहते हैं, लीवर्ड। और जिस कंपनी में डेट नहीं होता, नो डेप्ट, जिस कंपनी में डेट नहीं होता, इस बात को ध्यान रखिएगा, बार बार आएगा वर्ड, उसे अनलीवर्ड कहेंगे, ठीक है ना। लीवर्ड का मतलब कंपनी के अंदर कर्जा है, कर्जा है, और अनलीवर्ड का मतलब कर्जा नहीं है। इसका मतलब अनलीवर्ड में सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, इक्विटी होगा, और लीवर्ड में क्या होगा, इक्विटी और डेट दोनों ही दोनों होगा। समझ रहे हो बात आप? तो यहाँ पे कहता है कि द लीवर्ड फर्म, तो अब लीवर्ड बताओ कौन सा है, आप अभी मैंने समझाया, कहता है कि भैया एस के अंदर डेट है और टी के अंदर डेट नहीं है, तो द लीवर्ड फर्म है। लीवर्ड का मतलब किसकी बात कर रहा है, जिसके अंदर डेट होगा उसको क्या नाम दिया, लीवर्ड। तो यहाँ पे एस के अंदर डेट है और इसके अंदर डेट नहीं है, तो इसकी किसकी बात कर रहा है वो? एस की। कहता है the levered firm has nine lakh debenture carrying interest ten percent. कहते हैं कि भैया जो भी लीवर्ड फर्म आपके है, जो ऊपर बताया गया है उसके अंदर कितने का डिबेंचर है? नौ लाख का। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ डिबेंचर, कितने का डिबेंचर है सर इसमें? नौ लाख। रेट कितना है? तो सिंपल सी बात है, ऐसे लिखेंगे ना दस परसेंट डिबेंचर नौ लाख का, ठीक है। आगे कहता है both firm earn twenty percent operating profit their total assets. जितना भी इनका एसेट्स होता है उसके ऊपर बीस परसेंट दोनों फर्म कमा लेती है और एसेट्स का वैल्यू पंद्रह लाख दे रखा है। तो इसका मतलब सर ऑपरेटिंग प्रॉफिट का मतलब कहने का है ईबीआईटी। ईबीआईटी जो दोनों फर्म का है, और कितना है हमारा ईबीआईटी, कैसे निकला यहां लिखता जाता हूं। ईबीआईटी कैसे निकला सर? पंद्रह लाख एसेट्स है और इसके ऊपर कितने प्रतिशत? ट्वेंटी परसेंट, जो कि कितना आ गया? तीन लाख। तो यहां पे कहता है both firm earn operating profit. Operating profit का मतलब ईबीआईटी होता है। ईबीआईटी को ही क्या बोलते हैं हम? ऑपरेटिंग प्रॉफिट। ध्यान रखिएगा इस वर्ड को। तो ईबीआईटी कितना है? दोनों का सेम है, तो इसका भी क्या होगा? तीन लाख, और इसका भी क्या होगा? तीन लाख, ठीक है। यहाँ पे फर्म वर्ड ज्यादा यूज होगा। और मैंने बोला फर्म का मतलब क्या है? कंपनी से, क्योंकि डिबेंचर और शेयर्स तो भैया कंपनी में होता है, पार्टनरशिप फर्म में थोड़ी ना होता है। द कंपनी टैक्स ब्रैकेट पैंतीस परसेंट, कंपनी का टैक्स रेट पैंतीस परसेंट है, capitalisation rate, capitalisation rate all equity, यानी आपको क्वेश्चन में केई दिया जा रहा है। केई कितने दिया गया? ऑल इक्विटी। कहता है the capitalisation rate fifteen percent all equity share, यानी सर यहां पे आपको केई मिल गया। केई इसका भी कितने परसेंट है? पंद्रह परसेंट, और इसका भी कितने परसेंट होगा? पंद्रह परसेंट, दोनों का दे दिया केई, ठीक है। You are required to compute the value of S. S की वैल्यू बताइए और टी की वैल्यू बताइए। और यहां बोल रहा है नेट इनकम अप्रोच, इस इनकम अप्रोच को नहीं देखना, इसका क्या मतलब है, हम सीधा आंसर निकाल देंगे, ठीक है ना। अप्रोचेस थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाए गए हैं, प्रैक्टिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से बच्चा उलझ जाता है इसके अंदर, इसलिए भैया वी निकालना है आपको अल्टीमेटली we. अब वी निकालने के लिए क्या करोगे सर? पहले हम पूरा प्रोसीजर कर लें। वी निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? इक्विटी प्लस में डिबेंचर है तो डिबेंचर दोनों को जोड़ना है, वी आ जाएगा। बड़ी सिंपल सी बात है, कौन सा अप्रोच चल रहा है उसे छोड़ दीजिए आप, समझ में आ रहा है। अब भैया इसके अंदर तो इक्विटी होगा, इसके अंदर तो डिबेंचर होगा ही नहीं, तो सिर्फ इक्विटी को निकाल लेंगे, वही वी है। इसके अंदर इक्विटी और डिबेंचर दोनों निकालेंगे तो वी है। अब सर हमें डिबेंचर तो पता है इसके अंदर, इसमें से माइनस क्या कर दो, इंटरेस्ट। इंटरेस्ट माइनस करोगे तो ये कितना है हमारा नब्बे हजार। कुछ बच्चे बोलेंगे कैसे आया, तो नौ लाख पे टेन परसेंट ना, नब्बे हजार। यहाँ पे इंटरेस्ट होगा ही नहीं, तो जो हमारे पास रिजल्ट आया ये क्या आ गया हमारा ई बी टी, इसे बोलते हैं interest before, sorry earning before tax. अब इसमें से इसको माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा दो लाख दस हजार, और ये कितने आ जाएंगे हमारे तीन लाख आ जाएंगे। अब इसमें से हमें क्या माइनस करना होता है पता है, टैक्स को माइनस करना होता है। फाइनली टैक्स का रेट ब्रैकेट दे रखा है थर्टी फाइव परसेंट, तो टैक्स का रेट जो दे रखा है thirty five percent, that is दो लाख दस हजार का थर्टी फाइव परसेंट, तो तिहत्तर हजार पांच सौ, और इसका थर्टी फाइव परसेंट निकालेंगे हम, दैट इज एक लाख पांच हजार। समझ पा रहे हो बात, ठीक है। और इसके बाद माइनस करने के बाद जो पैसा बचता है वो क्या आ जाता है ई ए टी, और ये सारा पैसा किसके लिए होता है सर, इक्विटी वालों के लिए। तो तीन लाख माइनस में थर्टी परसेंट तो ये आ जाएगा, हाँ? तीन लाख माइनस थर्टी फाइव परसेंट तो ये आ जाएगा वन नाइन्टी फाइव, ये क्या आ जाएगा वन नाइन्टी फाइव। इसके बाद देखा जाए दो दस का थर्टी फाइव परसेंट ये आ जाएगा एक छत्तीस पांच सौ। अब बताइए वी निकालना है, आप ध्यान से सुनिएगा, वी निकालना है। सबसे पहले मैं जो क्वेश्चन पूछूंगा बताते जाइएगा। वी निकालने के लिए क्या क्या जरूरत पड़ती है, मैं वी का फॉर्मूला लिख देता हूं, थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर देते हैं इसको। वी का फॉर्मूला लिख देता हूं नीचे ताकि आपको याद आ जाए कि वी का फॉर्मूला क्या है। सर we का एक ही फॉर्मूला है, बड़ा सिंपल सा, ई प्लस में डी। यही फॉर्मूला तो सीखा हमने वी का। वी का क्या फॉर्मूला है, ई प्लस में डी। अब इस वाले फर्म में टी में तो भैया डी तो है नहीं, यानी ई पता चल जाए। ई का मतलब मार्केट वैल्यू ऑफ इक्विटी, और डी इस वाले फर्म में डी पता है, और इसमें भी ई पता कर ले और इसमें भी ई पता कर ले तो दोनों को हम निकाल सकते हैं वी। समझ रहे हो बात को? अगर इसमें आपको डिबेंचर पता है ना, अगर मैं इक्विटी की वैल्यू बता दूं तो दोनों को जोड़ दोगे, डिबेंचर और इक्विटी को, और यहां पे क्या लिख दोगे वी। यानी सर we क्या है, V is equal to E plus में डी, यही फॉर्मूला तो सीखा है। अब मुझे हर किसी में इक्विटी चाहिए। इक्विटी का क्या फॉर्मूला होता है सर? अब इक्विटी का फॉर्मूला मैंने पीछे बनाया नहीं था, आपको बनाना है। यहां देखिए मैंने के ई लिखा है यहाँ पे। इक्विटी का फॉर्मूला आप बता सकते हैं, इक्विटी को इधर करके आप निकाल सकते हैं। इक्विटी का फॉर्मूला फटाफट से आप ड्राइव करके बताइए क्या बन सकता है, इक्विटी कैसे निकल सकता है। सोचिए इक्विटी कैसे निकलेगा, क्योंकि इक्विटी के लिए आपको के ई चाहिए, के ई दे रखा है क्वेश्चन में, और पीएटी पैट यानी ईएटी या पीएटी बोल लो या ईएटी बोल लो, ये आपको ये भी पता है क्वेश्चन के अंदर, और ये पार्ट भी पता चल चुका है, है कि नहीं है? के ई पहले से दे रखा था और ये वाला पार्ट पता है, तो इक्विटी कैसे निकालोगे? इक्विटी का फॉर्मूला बना लो या इसी फॉर्मूले में आगे पीछे करके कर लो। मेरे से पूछो सर इक्विटी का फॉर्मूला आप बना के ही दिखा दो, तो मैं इक्विटी का फॉर्मूला कहां बनाऊंगा, किधर बनाए?
इधर बना देते हैं रफली, इधर बना देते हैं रफली। सर इक्विटी पता है क्या हो जाएगा, इक्विटी इज इक्वल टू आपका इक्विटी इज इक्वल टू हो जाएगा E A T divided by K E. अगर मैं सही बोल रहा हूं तो यही है, E A T divided by K E, और इंटू हंड्रेड रहता ही है तो लो मैंने लगा दिया हंड्रेड। आ, बच्चे कह रहे हैं sir K E divided by E A T, earning of K E गलत बोल रहा है आपने। आप इधर देखो, आप इसको यहां ले जाओगे, इसको नीचे ले जाओगे तो अर्निंग डिवाइडेड बाय होगा। मानसी का गलत है, पैट अपॉन में के ई के ई के ई, काफी बच्चों ने जवाब दे दिया। अगर आपको इतनी छोटी सी बात अगर समझ में आ गई तो मेरे हिसाब से अब मैं फॉर्मूला लगाऊंगा तो आपको ऑब्जेक्शन भी नहीं होगा। Is equal to P A T या ई ए टी लिखा है ना, तो ई ए टी लिखेंगे, सिमेट्रिक रखना है हमें, ठीक है। E A T divided by K E. पहले वाले क्वेश्चन में ई ए टी क्या है, one thirty six five hundred divided by K E कितना है, पंद्रह है, तो परसेंटेज की जगह पे मैं जीरो पॉइंट वन फाइव लिख लेता हूं। अब सौ लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैंने उसको खुद ही कन्वर्ट कर दिया, ठीक है ना। तो एक लाख छत्तीस पांच सौ डिवाइडेड बाय पॉइंट वन फाइव, तो ये आ गया सर नौ लाख दस हजार। दूसरे वाले का भी निकाल देता हूं, कुछ बच्चे बोलेंगे सर इसका भी निकाल के दिखाओ, तो इधर निकाल के दिखा देता हूं। कैसे आएगा, one ninety five divided by zero point one five, sir तेरह लाख आ गया ये। तो यहां पे क्या निकल के आ गया हमारा ये तेरह लाख। अब वी निकालिए, देखिए क्वेश्चन में कौन सा अप्रोच है उसे मत ध्यान दीजिए, आपने क्या निकालना है वी, और वी निकालने का फॉर्मूला स्टार्टिंग में ही देखा था। तो वी कैसे निकालोगे सर, आपका यहाँ पे क्या चाहिए, एक डिबेंचर और एक इक्विटी। इक्विटी ये रहा और डिबेंचर ये रहा, इक्विटी और डिबेंचर तो कितने होंगे, नौ लाख और नौ अठारह लाख। ये लो मैंने डायरेक्ट करा है यहाँ पे, मेरे हिसाब से आपको समझ में आ जाना चाहिए। यहाँ पे क्या होगा सर, डिबेंचर तो है ही नहीं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा तेरह लाख। यानी सर ये भी पॉसिबिलिटी है जब डिबेंचर नहीं होता है तो K is sorry E is equal to V माना जाता है। यही हुआ ना, इक्विटी भी यही था और वी भी यही हुआ। तो एक फॉर्मूला और मैं लिख दूं यहाँ पे कि कई बार ऐसा होता है हमारा, ये थर्ड पॉइंट है ना, कई बार ऐसा हो सकता है, पॉसिबल स्लैश करके लिख देते हैं कि आपका E is equal to V हो जाए, ठीक है, E is equal to V possible है, हो सकता है। अब मैं दूसरा क्वेश्चन पूछता हूं, के ओ, के ओ क्या होता है ओवरऑल, चलो अगले क्वेश्चन में आएंगे के ओ, नहीं तो मेरा तो मन कर रहा था इस क्वेश्चन में जो एग्जामिनर ने दिया है वो तो देता ही है, मैं इसके अंदर एक पार्ट और जोड़ लेता हूं, एक पार्ट और जोड़ देता हूं, अपनी मर्जी से जोड़ रहा हूं। के ओ भी निकाल के दिखाओ, चलो अब आप के ओ भी निकाल के दिखाओ, मैं अपनी मर्जी से ऐड कर रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। के ओ भी निकाल के दिखाओ, देखते हैं कितने बच्चों का आंसर आता है के ओ। मैं पीछे फॉर्मूला दिखा देता हूं, और या फिर मैं के ओ का फॉर्मूला देखो दिखा देता हूं आपको। क्या है हमारा के ओ का फॉर्मूला, ईबीआईटी अपॉन में वैल्यू ऑफ फर्म। मैं इधर लिख देता हूं आपके सामने, अरे।
के ओ भी निकाल के दिखाओ भाई। के ओ होता क्या है, E B I T divided by V, इससे निकलता है के ओ। कितने बच्चे के ओ निकाल सकते हैं? जैद का ठीक है, दिया का ठीक है। के ओ बताइए, के ओ निकाल पाओगे इसमें? और के ओ बुक में नहीं पूछा गया, ये मैं पर्सनली पूछ रहा हूं आपसे कि आपको बस प्रैक्टिस हो जाए। बच्चों ने बताया सोलह लाख फिफ्टी सेवन थाउजेंड। किसका के ओ बताया, ये नहीं बताया। एस वाले का कितना आया के ओ? नहीं, के ओ तो परसेंटेज में sixteen point five seven, sixteen point five seven check कर लीजिएगा के ओ। दूसरे का के ओ बताओ, दूसरे का के ओ पता है बिना कैलकुलेशन के मैं बता सकता हूं, निकालो दूसरे का के ओ बताओ। नहीं एक मिनट, मैंने कुछ गड़बड़ कर दिया क्या? मार्केट वैल्यू तेरह लाख, कितना आ रहा है ये? एक मिनट रुको, वी है तेरह लाख डिवाइडेड बाय तेरह लाख क्यों होगा? हाँ तो वैल्यू ऑफ फर्म ईबीआईटी कितने, तीन लाख है ना, तो तीन लाख डिवाइडेड बाय तेईस परसेंट, तेईस परसेंट, तीन लाख, ठीक है तेईस परसेंट। अभी इसको ना हम बाद में एक चीज और पॉइंट है अभी मैं बता रहा हूं, तेईस पॉइंट क्या आ रहा था, जीरो सिक्स, और इसको मैं थोड़ा अलग कलर से भी कर देता हूं, ये तो मिट जाएगा। इसको याद रखना आगे चल के, इसके ऊपर और डिस्कशन होंगी अभी। इसको मैं कर देता हूं ग्रीन कलर से, ठीक है। तो ये वाले नीचे वाले पार्ट मैंने एक्स्ट्रा आपसे पूछा कि केओ बता दो, और बाकी का पार्ट आपका ये निकाला हुआ है आपकी किताब में, जिस बच्चे के पास है आपकी किताब के ही क्वेश्चन मैं कराता हूँ, तो आपकी किताब में देख सकते हो कि आपका आंसर मैच हो रहा होगा। और एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है ये, और ये क्वेश्चन पंद्रह नंबर में पूछा गया है एग्जाम में दो हज़ार बारह में। और ऐसा नहीं है कि अब नहीं आएगा, इतना पुराना है, दस साल ग्यारह साल हो गए, आते हैं अभी देखना, अभी दो हज़ार सत्रह अठारह उन्नीस बीस सारे क्वेश्चंस मिलेंगे जो इस टाइप के पूछे गए हैं। कैपिटलाइजेशन दोनों में क्यों लिखा है, क्योंकि सवाल में बोला था कि दोनों का फिफ्टीन परसेंट है। देखिए क्वेश्चंस में कहाँ कहता है फिफ्टीन परसेंट, कहता है capitalisation rate fifteen percent of all equity share, all, चाहे इसका हो चाहे इसका हो, इसलिए मैंने फिफ्टीन लिखा है। टी में इंटरेस्ट क्यों नहीं आया? टी का मतलब टैक्स होता है, इंटरेस्ट तो होता ही नहीं।